दोस्तो स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी यूट्यूब चैनल कृष्णा फैंटेक्सी में आज हम बात करेंगे रवांडा वूमें स्टी टैन मैच के बारे में जो कि यहां से खिला जाएगा स्टी सी वूमें वर्सट जी क्यू वूमें के बीच दोस्तो यह मैच आपके इंवेश्मेंट के लिए काफी अच्छा होने वाला है क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ट्रम प्लेयर है जिनका सेलेक्शन जो है वो ना के बराबर है और वही प्लेयर आपको इस मैच में आसानी से विन करवा दिंगे कौन से वो प्लेयर होने वाले साथ ही साथ में कौन सा बैट्समिन का बैटिंग करेगा कौन सा बोलर का बॉलिंग करेगा सारा मैं आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ बता हुआ तो वीडियो को एंटर जरूर देखीगा दोस्तो अगर बात करें हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में तो हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है किर्षना फैंटेसी आप देख सकते हो दोस्तो इस मैच की जो फाइनल टीम है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी टेलिग्राम से जुड़ना आपके लिए काफी जादा इंपोर्टेंट हो जाता है दोस्तो अगर आपको सो रूपे फिरी पेटियम चाहिए तो देखे आपको कुछ भी करने की जरुवत नहीं है आप में से काफी भाईयों को पता होगा कि अगर आप स्पोर्ट सी एप को फर्स टाइम डाउनलोड करके रेइस्टर करते हो तो इस पोर्ट सी एप आपको सो रूपे फिरी पेटियम देता है तो इस पोर्ट सी आपको डाउनलोड करके रेश्टर कर लेना इस पोर्ट सी आपको डाउनलोड करने का लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दियावाए और डिस्किशन बॉक्स में दियावाए लिंक पे किलिए करके स्पोर्ट सी आपको डाउनलोड करने के बाद जब रेश्टर करो तो वही नमबर डालना जिससे आपका पेटियम अकाउंट बना वाए तो तुरंत आपके पेटियम में सो रूपे फिर ही आ जेंगे दोस्तो अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी फेंटेसी की टीम की तो उरसे पहले आप सभी से एक रिक्वेश्ट है जो भी भाई नए हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए तो यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा दोस्तो आपको पता है हर वीडियो में मैं आपको हर प्लेयर के बारे में पूरी डीटेल के साथ एक एक चीद बताता हूँ तो यह एक छोटा सा कम आप भी कर सकते हो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने का तो एक बाद इतने भी भाई वीडियो को देख रहे हैं सभी के सभी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा बात करें दोस्तों विगिट कीपर में सबसे पहले यहां से हैंडरी टे के बारे में अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो देखिए यहां से काफी नीचे बैटिंग करने आती है वैसे तो यह दस मैचेस में अगर मैं बात करूँ तो 131 सनीनोंने करें बैरेना के बारे मैं बात करूँ दोस्तो तो यह अगर खेलेगी तो आपको उपन करते वे नज़रा सकती है मौश्टूजर चान से उच्छे मैचेस में अगर मैं बात करूँ तो सकता ही सन इनोंने करें तो इतना अच्छा तो इनका जो आइना स्कोर नहीं रहा है इस चीज को ध्यान में आप रखके चल सकते है वही अगर यहां से मैं बात करूँ दोस्तो एम उवासिक के बारे में दोस्तो 23 मैचेस में इनोंने जो है 184 रन करें और टॉप और की बैट्समेन है तो अगर यह खेले की तो आपको टॉप और में खेलते में नजराने वाली है वही अगर यहां से बात करें दोस्तो एफ उजिन नेजरा के बारे में दोस्तो तो देखिए दो मैचेस में इनोंने जो है डीसन के 32 सं करें साथी में इनोंने तीन विकिट भी निकाले तो आप इनको अपने टीम में रख सकते हैं फिलाल अगर मैं बात करें तो मैं अपने टीम में रख रहा हूँ जो कि इस मैच में मुझे एक अच्छी पिक लग रही है जो कि आपको रन करके दे सकती है बाकी और भी है आपको मैंने ओप्शन दे दिये लेकिन अगर उनका रीसंट का फोर्म मुझे थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा है दोस्तो वही अगर मैं यहां से बात करूँ दोस्तो यहां से विम पाई के बारे में इनका क्या रहने वाला है तो देखो भाई 10 मैचेस में इनोंने जो है लगबग 140 सन मनाएं साथ ही में 9 विकेट भी इनोंने निकाले तो इस चीज को आप देख सकते है वही यहां से भी वासिक के बारे में बात करें दोस्तो इनका क्या रिकॉर्ड रहा है तो इनका भी अच्छा रहा है वैसे तो 7 मैचेस में आप देखोगे तो 19 सन करें और 2 विकेट निकाले तो बैटिंग से इतना कुछ खास नहीं है बट पार्ट टाइम बालिंग आपको करवा की दे सकती है तो पार्ट टाइम बालिंग करवाईगी तो आपको वहाँ से जो है ना पॉइंट आपको दे सकती है दोस्तो वहीं अगर यहां से किसी और प्लेयर के बारे में बात करें दोस्तो तो एक ट्रंप प्लेयर में आपको बता देता हूँ आई जी डिवाइन दोस्तो यह आपके लिए एक अच्छी ऑप्शन हो सकती है नो मैचेस में अगर मैं बात करूँ तो बीस रन करें चलो रन तो करें लेकिन यह बॉलिंग भी करवाती है और साथ विगिट भी इसने निकाले तो इस चीज को आप ध्यान में रखके आगे च आई तो इन के बारे में दोस्तो तीन मैचेस इनों ने खेले रिसेंड के उसमें अगर मैं बात करूँ तो 43 इनों ने करें साथ ही साथ में 4 विगिट भी इनों ने निकाले तो ग्रैंड ली खेलते हो इनको अपने टीम में आप जरूर जगा दे सकते हो फिलाल यहांसे तीन मेरे वैट्स में रहने वाले वहिता इनों ने वाले वह अगर मैं आपके पास जो है सबसे बेड्च वाल राउंड अगर मैं बात करूँ तो यहांसे कुजवे हो जाएंगे दोस्तो 66 मैच्रें के बारे में आगर मैं बात करूँ तो लगभग 513 में रन इनों ने करके 750 मैं 144 को आप देख सकते हैं यहां से एक प्लेयर के बारे में और बता देता हूं दोस्तों आपको ट्रम प्लेस जैनेटी इस मैच के लिए ले मतलब ये भी आपको जो है बॉलिंग करवा ते वे नजरा जाएगी और बेटिंग भी आपको कर लेती तो इनको भी आप अपने टीम में जो हैना रख सकते हो आसानी से इतनी प्रॉबलम मुझे लगता नहीं है कि आने वाली है तो आप इनको आसानी से अपने टीम में से तो चार मैचेस में इन्होंने 25 सन करें साथ ही साथ में दो विकेट निकाले तो इनको आप चाहू तो ट्राइ कर सकते हो अधर्वाइस मुझे तो इतना अच्छा जो है यह पिक नहीं लग रहा है इसलिए मैं जो है अभी के लिए इनको अपने टीम से ड्रॉप करके चल रह साथ ही साथ में एक विकेट भी इन्होंने निकाला है तो आप चाहू तो इनको भी अपनी टीम में जो है ट्राइ कर सकते हो ठीक है तीन मेरे ओल राउंडर रहने वाले और बॉलिंग में बात करें दोस्तो यहां से जी ववासे का आपके पास option है अगर इनके बारे में बात करूं दोस्तों कितने विकेट इन्होंने जो है रीसेंट में निकाले तो देखिए अगर रीसेंट के बारे में बात करूं दोस्तों तो इन्होंने ठीक ठाक इनका परफॉर्मर्स रहा है तो देखो पांच मैचेस के बारे में अगर मैं बात करूं दोस्तों तो इन्होंने 50 चास रन भी करें मतलब ठीक ठाक बैटिंग भी कर लेती है और तीन विकेट भी इन्होंने निकाले मिडल ओर में आपको खेलते हुए नजरा जएगी तो इस चीज को ध्यान में रखिए वहीं अगर यहां से मैं बात करूँ सी यू के बारे में दोस्तों इनका क्या रहने वाला है तो विकेट टेकर बॉलर है नो मैचेस में इन्होंने अब तक 11 विकेट निकाले तो इनको आप अपनी टीम में जगे दे सकते हो मुझे यह काफी हद तक जो है एक बैस्ट ऑप्शन मुझे लग रहा है इस मैच के लिए रोशाइन के बारे में बात करें दोस्तों तो चार मैचेस में चार विकेट इन्होंने निकाले साथी में 43 रन भी इन्होंने करें तो आप इनको भी अपनी टीम में रख सकते हो और वहीं एक और आपको ट्रम प्लेर जिनका सेलेक्शन मातर 17 परसेंट है दोस्तों जे एन के बारे में बात करूँ 65 मैच्चेस में इन्होंने 200 रन करे 241 उनके आज पास 79 विकिट भी निकाले मतलब आलमोस विकिट टेकर बॉलर है हर मैच में आपको विकिट निकाल के दे रही है तो फिलाल यहांसे जेन को रख रहा हूं में और जाएंगे यहांसे c u हो जाएगी और यहांसे चार मेरे यहांसे बॉलर रहने वाले कैप्टन वाइस के बारे में बात करें तो दोस्तों यहांसे कुलब का आपके पास एक मस्ट उप्शन है मैंने आपको उनके बारे में बताया तो एक must option हो जाते है फिलाल में इनको captain कर रहा हूँ और wise captain जो है यहां से विंपाई को लेके जा रहा हूँ दोस्तो दोनों बैटिंग बॉलिंग आपको करके देती है तो एक अच्छी यहां से जो है choice बन जाते है टीम के पिर्विव के बारे में बात करें तो दोस्तो फिलाल ही हमारी टीम का पिर्विव आप देख सकते हैं आप इस टीम के साथ अपना contest जोइन कर लिजेगा बाकि final team आपको टेलिग्राम पे मिल जाएगी टेलिग्राम का लिंक आपको वीडियो के नीचे कमेंट बाक्स में दिया वाए और डिस्किशन बाक्स में दिया वाए लिंक पे के लिए करके टेलिग्राम चैनल को जोइन कर लिजेगा final team आपको टेलिग्राम पे ही मिलेगी दोस्तो अगर आपको 100 रूपे फिरी पेटियम चाहिए तो देखे आपको कुछ भी करने की जरुवत नहीं है आप में से काफी भाईयों को पता होगा कि अगर आप sportsC app को first time डाउनलोड करके रेजिश्टर करते हो तो इस sportsC app आपको 100 रूपे फिरी पेटियम देता है तो इस sportsC app को डाउनलोड करके रेजिश्टर कर लेना डाउनलोड करने का लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट वाक्स में दिया आवा है और डिस्किशन वाक्स में दिया आवा है झाल झाल